अर्चना स्वेच पाक्षाला में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आज मैं दोड़की का ठेचा बनाने जा रही हूँ दोड़की जिसे की तुरे के नाम से भी जाना जाता है तुरे कई प्रकार की होती है तो यह हमने धारी वाली तुरे ली है इसके छिलकों का ही हमें ठेचा बनाना है ये महरास्ट में काफी प्रचलित है और वैसे ये सब जगे बनाया जाता है तो ये बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है और काफी दिनों तक चलता है कई दिन तक हम इसे खा सकते हैं और इसे हम पूरी पराठे राइस के साथ में भी खा सकते हैं पकोड़े के साथ में भी यह बहुत जादा अच्छे लगते हैं तो चलिए हम इसे बनाना शुरू करते हैं हमने बड़ी वाली तुरई को अच्छी तरह से धोकर साफ कर लिया है उसी हिसाब से हमें लेसुन और मिर्ची लेनी है तो हमने कुछ लेसुन और मिर्ची ले लिए है और नमक लेंगे स्वात के नुसार और मुफली के दाने लिए है एक चमच जीरा लेंगे खटाई के लिए खटाई का पाउडर है या फिर नीबू का रस भी हम इसमें डाल सकते हैं अब हम तुरई को छी लेंगे अब हम तुरई का सबसे उपर का हिस्से को हम पीलर से पील कर लेंगे ये थोड़ा धागे के जैसे रहता है तो एक बार हम इसको निकाल लेंगे और यो ये थ्रेड जैसा निकलता है इसे हम पहले निकाल के फेक देंगे और बाकी अंदर के पूरे हिस्से को हम ले लेंगे चटनी के लिए तो इस तरीके से हम तोड़ के देखेंगे साइड में धागा जैसा जो भी निकल रहा है तो सब को हम निकाल के फेक देंगे और टुकड़े करके हम देख लेंगे अंदर से तुरई अच्छी है या नहीं एकदम अच्छी ताजी तुरई है तो अब हम सभी तुरई के छिलके को निकाल लेंगे छिलके हमें तब तक निकालना है जब तक उसका सफेद हिस्सा नजर ना आए तो सारे हम ग्रीन वाला हिस्सा जो भी है वो हम पील कर लेते हैं और इन छिलकों से हम चटनी बनाएंगे ये चटनी बहुत ही टेस्टी लगती है इसे महारास्टर में ठेचा बुलते है हमने सभी छलके निकाल दिया और ये अंदर का जो हिस्सा है इसकी हम सबजी बनाएंगे या इसे और कुछ दूसरी चीज भी बनाएंगे तो इसे हम ठेचेंगे नहीं अब हम एक पैन में थोड़ा सा तेल डालेंगे और उसमें लस्धी कलियों को हम भूनेंगे और इसी में मिर्ची भी तोड़ कर डाल देंगे मिर्ची आप छोटी तीखी वाली होती है वो भी ले सकते है तो मैंने थोड़ी मोटी वाली मिर्चिल ली है तो इन्हें हम अच्छी तरह से फ्राई करेंगे जब तक की कलर इनका चेंज ना हो जाए कुछी तरह में ये अच्छी तरह से फ्राई हो जाता है जब ये अच्छी तरह से इसका कलर चेंज हो जाए फ्राई हो जाए तो इसको अलग खाली में निकाल लेंगे ताकि ये ठंडा हो जाए और इसी के अंदर हमें तुरई के छिलकों को मिला देना है और उसी तरह से इसको भी हमें फ्राई कर लेना है एक बात का ध्यान रखना है कि इसमें हमें बिल्कुल भी पानी नहीं डालना है कुछी देर में ये भी अच्छी तरह से गल जाते है और जब ये अच्छी तरह से गल जाए तो हम पिछली जो हमने लैसुन और मिर्ची जो फ्राई करके रखे थे वो इसमें मिला देंगे और फिर कुछ देर तक हम इसको सब को मिलाकर हिलाएंगे और ये इसमें सिर्फ पानी नहीं डालना है, ये बात का हमें ध्यान रखना है, और यदि हम इसमें पानी नहीं डालेंगे, तो आराम से ये दो वीक तक खराब नहीं होती है, और अब ये पूरी अच्छी तर से पग गई, इसे हम निकाल के ठंडा होने के लिए रख देते हैं अब हम एक सूखे पैन में या किसी भी कढ़ाई में या तवे पर भी मुफली को ड्राइ रोस्ट करेंगे इसमें हमें तेल बिल्कुल भी नहीं डालना है बस इसको सूखा ही हमें रोस्ट करना है और इसको लगातार चलाना है मुफली चार चमच ली हुई है हमने तो आप चाहे तो हरा धनिया भी इसमें डाल सकते हैं और नाजेल भी डाल सकते हैं लेकिन हरा धनिया और नाजेल डालते हैं तो चटनी ज्यादा दिन तक चलती नहीं है अब मुफली रोस्ट हो गई है जब मुफली अच्छी तरह से रोस्ट हो जाती है तो इस तरह से हाथ से मसल कर उसके छिलके हम निकाल लेंगे तो इस तरह से हाथ से मसलने से मुफली के छिलके बड़ी आसानी से निकल जाते हैं तो पहले हम सभी मुफली के छिलके निकाल लेते हैं पहले हमने हाथ से मसल के चिलके निकाल लिए अब इस तरीके का एक जारा लेंगे सारी मुफली को हम जारे के उपर रख देंगे और थोड़ा हिलाएंगे तो चिलके नीचे निकल जाएंगे और बिना चिलके वाली मुफली के दाने हमें उपर मिल जाएंगे ये बहुत सरल तरीका है मुफली के छिलकों को निकालने का यदि मुफली अच्छी तरह से रोस्ट हुई है तो छिलके बड़ी आसानी से निकल जाते हैं कोई प्रॉब्लम नहीं होता है अब हम मिर्ची के भी छिलके निकाल लेंगे मोटी वाली मिर्ची ली थी इसलिए इसके छिलके निकालना जरूरी है यदि पतली मिर्ची है तो उसके छिलके निकालने की जरूरत नहीं है अब हम सभी चीजों को चौपर में डालेंगे और इसको दरदरा सा पीस लेंगे इसे पत्थर में भी पीस सकते हैं तो इसे हमें दरदरा पिसना है, किसी भी तरह से इसे हम दरदरा पिस लेंगे एक बार हमने इसे दरदरा पिस लिया, अब इसमें हम थोड़ा सा अमचूर का पाउडर डालेंगे और जीरा डालेंगे जीरा के बदले आप रोस्टेट जीरा का पाउडर भी आधा चमच इसमें डाल सकते है और अमचूर के बदले नीबू का रस डाल सकते है आधा नीबू का रस और स्वात के अनुसार इसमें नमक डालेंगे और फिर से एक बार इसको दरजरा सा पीस तो इसे हम निकाल लेंगे, ठेचा बनकर तयार हो जाएगा, तो एक बार फिर से हम इसे पीस लेंगे, ठेचा बिल्कुल रेडी हो गया है, आप चाहे तो इसे इसी तरह से खा सकते हैं, और नहीं तो तेल में फ्राइ करके भी इसे हम थोड़ा सा तड़का लगा कर इसे तयार कर सकते हैं, तो इस तरह से एक पैन में हम तेल लेंगे, तेल जो भी आप खाते हैं, उसमें इसको ठेचे को हम डाल देंगे, कुछ देर तक हम इसको फ्राइ करेंगे, और फिर इसे ठंडा होने देंगे, जब ये ठंडा हो जाएगा, तब हम इसको बोटल में निकाल के रख खा सकते हैं बहुत जादा स्वादिश्ट लगती है आप इसे जरूर बनाईए और मेरे चैनल को लाइक कीजिए शेयर कीजिए सब्सक्राइब कीजिए मिलते हैं मेरे अगले वीडियो में तब तक अपना खुब खुब ख्याल रखिए स्वस्त रहिए मस्त रहिए थैंक यू कि है झाल बनाई हैं तंबिए।